मैं सलमान भाई से भी यही कहूँगा कि भैया मेरी आपकी कोई दुश्मनी नहीं थी, आपकी मेरी कोई दुश्मनी नहीं थी, लेकिन आपने मेरा CAREER <laughs> ख़त्म कर दिया था। Salman Khan साहब के बारे में सिर्फ एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने बराबर वालों से you know थोड़ा लफड़ा करे।
बिग बॉस का नाम लिया तो बिग बॉस से आपकी बहुत सारी यादें जुड़ी हैं। ऑब्वियसली Salman Khan जी अ, जिन्होंने आपकी अदालत में भी वो चीज़ कबूल की है जब रजत शर्मा जी ने उनसे एक क्वेश्चन किया था आपका नाम लेकर, अ, तो जब आप जब आपने वो क्लिप देखी तो आपका क्या रिएक्शन था?
मुझे कहीं ना कहीं ये लगा कि उस इंसान को अपनी गलती का एहसास है। और Salman Khan साहब के बारे में सिर्फ एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने बराबर वालों से you know थोड़ा लफड़ा करे, पंगा करे या अपने से बड़े से पंगा करे तो समझ में आता है। ठीक है, अब मैं तो कमज़ोर आदमी हूँ, मैं कमज़ोर हूँ।
लेकिन कहीं ना कहीं आज से छः साल पहले आप अगेंस्ट थे उनके।
मैं तो पहले भी नहीं था उनके फेवर में कभी, मैं कभी उनको, मैं एज एन एक्टर मैं कभी पसंद नहीं किया उनको, और मैं यानी मेरा फेवरेट नहीं है कोई। फॉर एग्जांपल बॉलीवुड में तो कोई भी नहीं है। तो मेरे लिए सिर्फ यही था कि आपने जो अपना गुस्सा मुझ पर निकाला, आप किसी बड़े पे करके दिखाइए ना। वो जो अल्फाज उन्होंने मुझे कहे थे, जो मैंने कोर्ट में सामने रखे, कोर्ट में केस हुआ, तो ये सारी चीज़ें मुझे काफ़ी तकलीफ़ दी कि भैया मैं कोर्ट के पास पहुंचा, जज के पास पहुंचा, तो जज पावरफुल है तो आप लाइन पे आए। तो ये सारी चीज़ें हैं। मैं सलमान भाई से भी यही कहूँगा कि भैया मेरी आपकी कोई दुश्मनी नहीं थी, आपकी मेरी कोई दुश्मनी नहीं थी, लेकिन आपने मेरा CAREER <laughs> ख़त्म कर दिया था, ऑलमोस्ट ख़त्म कर दिया था। मुझे जेल में रहना पड़ा, मेरी अम्मी का इंतकाल हुआ, तो मैंने बहुत कुछ सहा है। ठीक है, सलमान भाई को भी उनकी माँ बहुत प्यारी है, उनके वालिद साहब जो है वो उनसे वो बहुत प्यार, तो मैं भी एक आम इंसान हूँ, मैं भी अपनी माँ से बहुत प्यार करता, लेकिन उनकी ताकत, उनका पावर, उनका रुतबा, उनके कॉन्टैक्ट्स की वजह से मेरी अम्मी इस दुनिया में नहीं है। तो कहीं ना कहीं अंदर दिल में कितना भी अच्छा हो जाए, लेकिन अंदर मेरे दिल में तो दुखेगा कि मेरी माँ नहीं है। तो वो कहीं ना कहीं ऊपर वाला तो इंसाफ करेगा ज़रूर।